नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the final touch पे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं rrb ntpc के स्ट्रेटजी के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि आपने अपनी स्ट्रेटजी के हिसाब से प्रिपरेशन किया होगा, ठीक है दोस्तों, और अभी आगे भी आप उसी पे काम करेंगे, ठीक है। लेकिन अभी जो आखिरी के जो दिन बचे हुए हैं इनमें आप क्या करें जिससे कि आपका जो प्रिपरेशन हो वो सही डायरेक्शन में चलता रहे, ठीक है। मैं कुछ बातें बताऊंगा, अगर आपने अपनी प्रिपरेशन में अपनी स्ट्रेटजी में उसको ऐड कर लिया देन डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और आपके पचासी प्लस नंबर गारंटीड हैं कि आ जाएंगे अगर आपने उतनी चीज़ें कर लिया तो, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, मैं कुछ अच्छी बातें बताऊंगा आपको जो कि अगर आपने इंप्लीमेंट करा तो आपको फ़ायदा ज़रूर देखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अभी तक अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें। दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है कि टेलीग्राम पे जा कर के टाइप करना है at the rate the final touch, ठीक है, तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों जो अभी आपका समय है, आपने प्रिपरेशन पूरा कर लिया है, ठीक है, लेकिन अभी इम्प्लीमेंटेशन का टाइम है, ठीक है, आपको इम्प्लीमेंट करना है इन चीज़ों को, ठीक है। तो देखो सबसे पहला एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टास्क है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी हुए हैं उन सभी को क्या करना, कवर अप करना, ठीक है। जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हुए हैं रेलवे के द्वारा, तो इसमें पहला जो आपकी प्रायोरिटी होगी वो क्या चीज़ होगी, तो rrb ntpc 2016, rrb ntpc 2016 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके सारे के सारे सेट सी बी टी वन और सी बी टी टू, उन सारे के सारे सेट को आपको लगाना है। इधर उधर के मॉक टेस्ट लगाने से बेहतर है कि आप इसको लगाओ, ठीक है। तो rrb ntpc 2016 के सी बी टी वन और सी बी टी टू, इसके जो मॉक टेस्ट हैं आपका मैथ्स, रीजनिंग, जीके, ये सब के सब आपको इसी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है इससे करना है, ठीक है। तो पहले प्रायोरिटी में आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है। दूसरी बात कि अगर आपको मान लो लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चन पेपर करने हैं तो आप क्या करेंगे कि rrb JE, ठीक है, rrb JE का जो एग्जाम हुआ है, उसके बाद आपका एएलपी का जो एग्जाम हुआ है, ठीक है, और टेक्नीशियन का जो एग्जाम हुआ है, rrb JE, ALP और टेक्नीशियन के जो एग्जाम हुए हैं पिछले दिनों, आप उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आपको इसी को कवर करना है, आपको इसी यही कवर करने में मेरे हिसाब से दस से पंद्रह दिन कम से कम लगेंगे अगर आप दिन भर में कम से कम दो सेट लगाते हैं तो, ठीक है दोस्तों। इससे आप अगर करेंगे तो आपको टाइम मैनेजमेंट में सीखने को मिलेगा, फिर समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चंस बेसिकली कहाँ पे कहाँ से आ रहे हैं और आपका जो माइंड है वह जैसे एग्जाम में एक्चुअल क्वेश्चन आते हैं उसके हिसाब से सोचना शुरू कर देगा, ठीक है दोस्तों। तो आपको rrb ntpc 2016 के C B T one, C B T two के पेपर, rrb JE, ALP और टेक्नीशियन, ये सारे क्वेश्चन पेपर को पहले आपको सॉल्व करना है दोस्तों, क्योंकि रेलवे ही आपके पेपर बनाने वाली है, रेलवे ही आपका एग्जाम कराएगी, तो उसके द्वारा बनाए गए पेपर अगर आप करते हैं तो आपका माइंड सेट जो है आपका माइंडसेट उसके हिसाब से क्या हो जाएगा, सेट हो जाएगा। और आप एग्जाम में जब जाओगे तो आपको कुछ अजीब नहीं लगेगा, लगेगा कि ये सारे वही क्वेश्चंस हैं जो मैंने पहले बनाए हुए हैं, ठीक है। आपका मैथ्स, मैथ्स जो है उसका भी लेवल एकदम इसमें बैलेंस्ड रहता है, रीजनिंग का भी लेवल बैलेंस्ड रहता है, और जीके जो होगा, देखिए करंट अफेयर आपको वहाँ से बस आइडिया लेना है कि किस किस टॉपिक से पर्टिकुलरली करंट अफेयर पूछा जा रहा है। जो स्टैटिक पोर्शन है वो तो मान लो कि आएगा, जैसे मान लो साइंस है तो साइंस में जहाँ से क्वेश्चंस आते हैं वो अभी भी वहीं से आएंगे। जो हिस्ट्री है, पॉलिटी है, जहाँ से क्वेश्चन आते थे वहाँ से ही आएंगे। और जो करंट अफेयर है वहाँ पे दिक्कत होती है, तो करंट अफेयर में मान लो कि कुछ कुछ टॉपिक्स होते हैं कि उन्हीं से करंट में क्या चल रहा है क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो आगे मैं उसकी बात करूंगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हुआ पहला प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, आपको करना ही करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों दूसरी बात है मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट आपको लगाना है, या तो आप इसको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो लगा रहे हो उसी को मॉक टेस्ट के फॉर्म में लगाओ, ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन, ठीक है। ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन जैसे भी लगाना है आप लगाओ, ठीक है, लेकिन मॉक टेस्ट जरूर लगाओ, ठीक है। अगर आप ऑनलाइन लगाओगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि आपका एग्जाम अल्टीमेटली ऑनलाइन ही होना है, तो आप ऑनलाइन से क्या हो जाओगे, अवेयर हो जाओगे और आपको एग्जाम में दिक्कत नहीं होगी और टाइम मैनेजमेंट भी आप सीख जाओगे, ठीक है। तो कोशिश करो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आपके टेक्स्ट बुक हो गया या ग्रेडअप हो गया, यहाँ पे जो मिलते हैं उनको सॉल्व करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ से मॉक टेस्ट, और हाँ दोस्तों एक चीज़ और, जो लाइव टेस्ट आते हैं ना डिफरेंट प्लेटफॉर्म के, जैसे मान लो कि टेक्स्ट बुक हो गया या फिर आपका ग्रेडअप हो गया या जो भी अदर प्लेटफॉर्म है वो जो आपका लाइव टेस्ट कराते हैं, तो उनको आप ज़रूर दो। उससे क्या होता है कि उसमें आपके लगभग तीस से चालीस हज़ार लोग जो है पार्टिसिपेट करते हैं और सारे लोग क्या होते हैं ना कि सीरियस कैंडिडेट होते हैं, तो वहाँ पे आपको अपने लेवल का क्या होगा, अंदाज़ा होगा। तो लाइव टेस्ट को आप ज़रूर अटेम्प्ट किया करो, ठीक है दोस्तों। तो जिस भी प्लेटफॉर्म पे आए, को, कोई भी जो ऐप है अगर लाइव टेस्ट दे रहा है तो उस लाइव टेस्ट को आप ज़रूर अटेम्प्ट करो, और प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड चीज़ है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, रिवीजन। आपने अभी तक जो भी पढ़ा है वो किसी भी काम का नहीं रह जाएगा अगर आप एग्जाम में उसको रिकॉल नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो अभी आपने जितना भी चीज़ पढ़ा है ज़्यादा नया करने के चक्कर में मत पढ़ो, जो भी पढ़ा हुआ है सिर्फ उसी को बार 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 रिविजन रिविजन करो। मैथ्स का जो कॉन्सेप्ट हो गए उनको रिवाइज करो, रीजनिंग जो हो गए उसके कॉन्सेप्ट हैं कुछ जो आपको समझ में नहीं आते हैं तो उनको देख लो। उसके बाद आपका जो जीके हो गया, जीके बहुत वास्ट है, ठीक है, तो आपने कुछ नोट्स बनाए होंगे या फिर बुक में कहीं बुक मार्क किया होगा, तो उन सब चीज़ों को क्या करो कि एक जगह करके और दिन में एक बार कम से कम पूरा सिलेबस जो है मतलब रिवीजन करो। टारगेट रखो कि भाई मेरे को तीन से चार घंटे रिवीजन के लिए निकालने ही निकालने हैं, ठीक है दोस्तों। तो तीन चार घंटे में आप मैथ्स, रीजनिंग और आपका जो जीके है इसको रिवीजन कर पाओगे। तो revision is the most important thing, आपको ये करना ही, आप इसको स्किप नहीं कर सकते। दोस्तों यहाँ पे मैंने बात किया कि आपको कैसे अपना अभी प्रिपरेशन जो है उसको आगे बढ़ाना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहाँ से करना है मैंने बता दिया, मॉक टेस्ट कैसे करना है ये भी मैंने बता दिया, और रिवीजन तो आपको करना ही करना है, इसके बगैर काम नहीं चलेगा। तो रिवीजन आपको डेली बेसिस पे करना है। दोस्तों अगर आपने इतना कर लिया तो मैं गारंटी देता हूँ कि आपके एग्जाम में 85 मार्क्स जो होंगे ना 85 प्लस मार्क्स आप आराम से अचीव कर ले जाओगे। लेकिन आपको मेहनत से ये काम करना पड़ेगा डेली बेसिस पे। अब से आप एक सेकंड भी अपना जो है ज़ाया नहीं कर सकते, यानी कि बर्बाद नहीं कर सकते, ठीक है। तो जब आप, आपका हर एक मिनट होगा आपके ntpc exam के लिए डेडिकेटेड होना चाहिए, क्योंकि कंपटीशन का लेवल आपको पता है कितना बढ़ चुका है। तो आपको अपने लेवल को अप करना है और फालतू के क्वेश्चन नहीं करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ही करना है, ठीक है, क्योंकि एग्जाम वैसा ही आएगा। फालतू के हार्ड हार्ड क्वेश्चन करने के चक्कर में मत पड़ना, जो क्वेश्चन आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में उनको ही सॉल्व करना, ठीक है। अब मैं बात कर लेता हूँ थोड़ा सा करंट अफेयर के बारे में। जीके के लिए अगर आप बोलेंगे आप लोग तो मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। बाकी मैं करंट अफेयर के लिए कुछ टॉपिक्स बताता हूँ जो कि इंपॉर्टेंट्स हैं, जो कि आते रहते हैं, जो डिफरेंट अपॉइंटमेंट्स होते हैं, ठीक है। या आपका मान लो कि नेशनल हो गया, फिर इंटरनेशनल हो गया। जैसे आपके मान लो कि कैबिनेट सेक्रेटरी कौन है, या फिर किसी कंट्री में एम्बेसडर बन के गए उनका नाम क्या है, तो इस टाइप के किसी मान लो कोई रिसेंट में किसी देश के प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति बदले गए हैं उनका नाम। तो जो अपॉइंटमेंट्स होते हैं इनको आपको देखना है, करंट अफेयर में ज़रूर देखना है। बुक्स एंड ऑथर जो रिसेंट हैं या फिर जो पुरानी जो, जो फेमस बुक है फेमस राइटर के वो सब, और जो फेमस लोगों की अभी जो रिसेंट में बुक्स आई हैं उनको आपको देखना है। स्पोर्ट्स जैसे आईपीएल हो गया, टेनिस हो गया, टेनिस में विम्बलडन हो गया, उसके बाद आपका फ्रेंच ओपन हो गया, जो भी ग्रैंड स्लैम हो गए, ग्रैंड प्रिक्स हो गए फार्मूला वन रेस वाला, उसके बाद आपका फुटबॉल हो गया, हॉकी हो गया। तो ये जो फेमस जो स्पोर्ट्स हैं, आपका गोल्फ हो गया, तो उसके बारे में आपको जानना है, ठीक है, जो करंट में हैपनिंग हो रही हैं आपका। उसके बाद अवार्ड्स, ठीक है, मान लो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, भारत रत्न अवार्ड, नोबेल पुरस्कार, तो ये सब जो फेमस फेमस अवार्ड्स हैं इनको आपको छोड़ना नहीं है, इनको आपको जरूर देखना है। अवार्ड्स हो गए, समिट जो है कौन से कौन से समिट को किस कंट्री ने होस्ट किया, अभी तो कोरोना टाइम में समिट हो नहीं पा रहे हैं तो सारे ऑनलाइन हो रहे हैं, तो किस कंट्री ने होस्ट किया ये आपको जानना काफ़ी ज़रूरी है, है ना। तो ये सब चीज़ें आपको देखना है। उसके बाद इंपॉर्टेंट डेज और उनके थीम्स देखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट डेज और उसके थीम्स को आपको जरूर देख के जाना है, ठीक है। उसके बाद आपका स्कीम, सेंट्रल स्कीम, उसके बाद आपका जो स्टेट का एक स्कीम हो गया। देखो स्टेट के स्कीम के बारे में आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि क्या नाम है और किस स्टेट ने शुरू किया है, और जो सेंट्रल वाला होगा उसके बारे में थोड़ा सा आपको डिटेल में पढ़ना होगा कि क्या-क्या उसके अंदर बातें बताई गई हैं, ठीक है। तो अगर आपने करंट अफेयर्स में इतनी सारी चीज़ें कर लिया, ये जो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो डेफिनेटली आपका 90% करंट अफेयर्स जो है इसी से देखने को मिलेगा और ये आप आराम से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाओगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जो मैंने बताने की कोशिश की है आपने समझा होगा और इसको आप इंप्लीमेंट करोगे और आगामी एग्जाम में आप काफ़ी अच्छा करके आओगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आपके कोई सजेशन हो तो उसको भी आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। जय हिंद।